पारत के विकास में पानी की कमी बाधा ना बने इसके लिए काम करते रहना हम सभी का दाईत्व है माननिय प्रधान मंत्री जी के इसी विजन को साकार करते हुए उत्तर प्रधेश के रामपुर जिले में माननिय मुख्य मंत्री श्री योगी आदित तिनात जी के मार्ग दर्शन एवं डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट श्री रवींद्र कुमार मांदर के नेत्रित्त में कैच दुरेन प्रोग्राम की शुरुआत की गई जिससे आम जन जीवन सुलब होगा तथा पानी की कमी दूर होगी किसानों को क्रिशी उत्पाद में जल आपूर्ती की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा साथ ही ग्रामीन महिलाओं को पानी लेने मीलों दूर नहीं जाना होगा कैच तरेन में कई योजनाई सम्मिलित हैं ये सभी योजनाई अलग-अलग केंदर बिंदूओं पर आधारित हैं जिनका उदेश जल संचायन एवं सदुपयोग है सर्व प्रथम नदी जिर्नोधार कार्य के तहत रामपूर में तीन नदियों सैजनी, बहला वबहगुल का जिर्नोधार कराया गया जनपद रामपूर की बहला नदी पर ग्राम बैजना में सब सर्फिस दाईक का निर्मान भी कराया जा रहा है जिससे जलस्तर में व्रिधी होगी तालाबों में प्राकृतिक रूप से भूजल रिचार्ज होने का दर एक धीमी प्रक्रिया है इस प्रक्रिया को गती प्रदान करने हे तू रिचार्ज शाफ्ट का निर्मान कराया जा रहा है मनरेगा के अंतरगत तालाब जिर्णोधार योजना में पुराने तालाबों को 3 मीटर गहरा किया जाता है साथ ही जल के आनेव निकासी के लिए इनलेट व आउटलेट रैंप का निर्मान किया जाता है अमरित सरोवर निर्मान के तहट देश के प्रथम अमरित सरोवर का शुबारंब 24 अंपरेल 2022 को किया गया जिसकी प्रशंसा माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी द्वारा मन की बात कारक्रम में की गई वर्षा जल संचायन हेतू शासकिय अर्ध शासकिय एवं निजी भवनों, इंडस्ट्रीज, होटेल, प्राइवेट हॉस्पिटल आदी पर रेंवाटर हार्वेस्टिंग की स्थापना की गई इसी के साथ साथ जनपद के ग्रामियन क्षेत्रों में लगे हैंड पंपों और स्कूल में हैंड वॉश यूनिट पर सोप बिट का निर्मान कराया जा रहा है जिसमें वेस्ट पानी को भूमी में पुनह रीचार्ज किया जा रहा है पूर्व में निर्मिट चेक डैम की डिसिल्टिंग का कार्य कराया गया है जिससे जल धारंक्षमता में वृध्धी हुई है इनी योजणाओं में सम्मिलित है नेहरों की सिल्ट सफाई जिसका कार्य सिंचाई विभाग के सहयोग से मनिर्गा वभागी धन राशी द्वारा किया जाता है इन सभी योजणाओं के साथ वरिक्षा रोपन का कार्य कराया गया है जीवन में जल के महत्व को समझते हुए एवं रामपुर निवासियों के रोजाना के जल संकट को समप्त करने के लिए शुरू किया गया Catch the Rain का रिक्रम जल संचयन में एक एहम भूमिका निभा रहा है इसी का परिणाम है के जनपद के कुल 6 विकास खंडों में से जो 4 विकास खंड डार्क श्रेणी में थे उन में से 3 विकास खंड सुरक्षित श्रेणी में आ गये हैं तथा एक अतिदोहित श्रेणी से क्रिटिकल श्रेणी में आ गया है रामपूर जिले के समस्त अधिकारियों एवं स्थानिय निवासियों के प्रायासों से रामपूर जल सनरक्षन में उत्तर प्रदेश का आदर्श जिला बनने की ओर अग्रसर है